सो गाइस यार तुम लोगों ने लास्ट वाला एपिसोड तो देखा ही होगा जिसमें गाइस हम लोगों ने रेस करी थी हल्क और आयरन मैन के बीच में। और गाइस अभी तक सिर्फ आयरन मैन इस रेस को कंप्लीट कर पाया है और गाइस आयरन मैन ने इस रेस को कंप्लीट किया दो मिनट चालीस सेकंड के अंदर। अब गाइस यार अगर हल्क को ये रेस जीतनी है और बनना है लॉस सैंटोस का सबसे ज्यादा पावरफुल एवेंजर, तो उसे ये रेस कंप्लीट करनी होगी दो मिनट चालीस सेकंड से पहले। तो देखते हैं गाइस आज की इस वीडियो में क्या हल्क इस रेस को कंप्लीट कर पाएगा दो मिनट चालीस सेकंड से पहले या फिर हार जाएगा वो और आयरन मैन बन जाएगा लॉस सैंटोस का पावरफुल एवेंजर। देखने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चल भाई हल्क रेडी है तू? अरे हाँ यार, आज तो इसको हरा के मैं बन के ही रहूंगा पावरफुल एवेंजर। अरे हल्क तुम कितने भी कोशिश कर लो, तुम दो मिनट चालीस सेकंड के अंदर इस रैंप को कंप्लीट नहीं कर सकते। ओके भाई साहब देख रहा है हल्क तुझे चैलेंज दे रहा है आयरन मैन। अरे कह दो इस आयरन मैन के बच्चे से, आज तो इस, इस रैंप को मैं सिर्फ और सिर्फ ढाई मिनट के अंदर ही कंप्लीट कर दूंगा। अरे चलो यार, मैंने इतनी तेज गाड़ी भगाई तब मैं दो मिनट चालीस सेकंड तक कर पाया, तुम क्या ढाई मिनट के अंदर करोगे मोटे कद्दू? अच्छा ठीक है बेटा, अब देखिए मोटा कद्दू तुझे कैसे हराता है और बनता है लॉस सैंटोस का सबसे पावरफुल एवेंजर। अबे बस तू अब बकवास ही करता रहेगा या रेस भी स्टार्ट करेगा? अरे हाँ हाँ ठीक है।
अरे फिर मैं वैसे क्या लगता है यार हल्क जीतेगा?
भाई साहब यार मेरे से पूछो तो मैं तो कहता हूँ यार हल्क नहीं जीतेगा, ये मोटा कद्दू धीरे चलाएगा बाइक। हाँ मेरे को भी ऐसा ही कुछ लगता है, बट देखते हैं भाई क्या पता हल्क कमाल कर दे। वैसे यार मेरी बाइक कहाँ है? नीचे है भाई तेरी बाइक है, देख तो ले। ओके, ओ भाई साहब दो दो बाइक है, ये वाली मैं ले जाऊंगा। ये वाली सोच ले भाई एक बार और पक्का। अरे हाँ यार जो सोचना था सोच लिया मैंने, अब तो मैं यही वाली बाइक ले जाऊंगा। चलो उठाते हैं इसे। भाई साहब यार बाइक की जान ही ना निकाल दे ये। क्या बोला तुमने? कुछ नहीं कुछ नहीं।
अरे फैमे यार इस बाइक की चैन देखो यार, पूरे पहियों से ही लगी हुई है।
हाँ पूरे पहिए से लगी है भाई। चल तैयार है तू हल्क? बिल्कुल यार, तुम स्टॉप वॉच स्टार्ट करो। ठीक है गाइस यहाँ पर जो टाइमर स्टार्ट होने वाला है, three two one Hulk go. ठीक है यार, ये निकला मैं अपनी बाइक को लेके। ध्यान रहे अगर तू बीच में गिरा तो तुझे रेस दोबारा से स्टार्ट करनी होगी। अरे नहीं गिरूंगा यार, ऐसे कैसे गिरूंगा मैं। फिलहाल तो गाइस तुम लोग राइट में देख सकते हो नीचे की साइड, यहाँ पर भाई साहब टाइमर तुम लोगों को दिख रहा होगा हल्क किस तरीके से इस रैम को कंप्लीट करने वाला है। वैसे तुम लोगों को क्या लगता है गाइस कितनी देर में हल्क कंप्लीट कर पाएगा इस रैम को? और ये तो गिर गया यार। अरे यार मैं थोड़ा भारी होने की वजह से नीचे सरक गया। कोई नहीं कोई नहीं, मैं दोबारा कोशिश करूंगा। गाइस यार ये तो यही नहीं पार कर पाए रहा, ये रैम क्या पार करेगा। ओके फिलहाल तो ये पार कर लिया हल्क ने, और दोबारा से ये हल्क की कोशिश, और भाई साहब ओ पी हल्क। अरे यार मुझे पता है मैं ओ पी हूँ, अब इसको पार करना है। रुको रुको रुको, फुल स्पीड में आते हैं। ये ओके गाइस देखते हैं क्या ये पार कर पाता है हल्क। और बहुत ही ज्यादा बढ़िया गाइस हल्क ने ये पार कर दिया है, वेरी गुड हल्क।
अरे यार मुझे पता है, मैं तो हमेशा ही इस तरीके से ही रैंप पार करता हूँ कि मैं हमेशा जीतूं।
अच्छा भाई साहब फिलहाल तो टाइम पास मत कर, आगे जा।
अरे हाँ यार मैं तो भूल ही गया था। ओके अब यहाँ से लगाते हैं जंप। ये
ओके गाइस बढ़िया जा रहा है यार हल्क तो।
अब ये जंप।
ओ भाई और ये वाली भी जंप गाइस हल्क ने एकदम परफेक्ट लगा ली है। और ये वाली जंप नहीं,
अरे यार ये क्या हो गया? नहीं ये मेरे संग नहीं हो सकता, शिट यार। अरे यार क्या करूं मैं?
भाई दोबारा आ जा, अफसोस तू बीच में गिर गया।
अरे यार लेकिन मैं गिर कैसे गया यार, मेरे को लगा मैं कर लूंगा।
भाई वापस आ जा यार तू।
अरे यार अभी तुम्हारा टाइमर चल ही रहा है क्या?
हाँ हाँ टाइमर चलता रहेगा भाई, जल्दी आ। गाइस यार अफसोस यार हल्क को दोबारा से रैंप स्टार्ट करना पड़ा और एक बार फिर से गिर गया। भाई तू जल्दबाजी क्यों दिखा रहा है?
अरे यार मैं क्या करूं, टाइम बीतता जा रहा है और मैं दो बार गिर गया रैंप से। अरे क्या हो रहा है ये मेरे संग? इस बार नहीं गिरूंगा, कुछ भी हो जाए इस बार नहीं गिरूंगा। और इस बार तो फुल स्पीड में भगाऊंगा मैं।
अच्छा देखते हैं भाई, तूने पिछली बार भी यही बोला था। ओ भाई सच में स्पीड आ गई यार इस हल्के बच्चे के अंदर। ओ तेरी गाइस टू में टू पार कर दिया इसने और ये थ्री वाला किया। ओ भाई ये भी पार।
अरे यार अब तो जल्दी जल्दी करना पड़ेगा।
भाई ज्यादा जल्दबाजी मत दिखा वरना फिर गिरेगा तू।
अरे इस बार तो मुझे कोई नहीं गिरा सकता दुनिया में,
अच्छा भाई साहब देखते हैं गाइस, पिछली बार गाइस ये यहीं पर गिरा था,
या शायद आगे वाले पर।
आगे वाले पर ही गिरा था। हाँ ओके गाइस चलो फाइनली ये तो पार कर लिया इसने।
अब तो बिल्कुल नहीं गिरूंगा यार मैं, अब तो जल्दी जल्दी पार करूंगा। अरे क्या हो गया ये? अरे बाइक जा। अरे यार यार टकरा है। चलो चलो इधर से इधर से।
अरे भाई मैं यार ये हल्क तो काफी ज्यादा स्लो जा रहा है।
अबे हल्क बहुत ज्यादा स्लो जा नहीं रहा यार, हल्क तो सही स्पीड से ही जा रहा था, बस बेचारा दो बार गिर गया, एक फूटी किस्मत का यार हल्क। अबे तू क्या कर रहा है भाई?
अरे यार ये मैं कहाँ जा रहा हूँ? अरे यार ये मेरी बाइक अटक गई।
अबे तू करना क्या चाह रहा भाई, जैसा रैम बनाया हुआ है वैसे वैसे जाना तू।
अरे यार मैं फिर से एक बार गिर गया, नहीं मेरी किस्मत।
ओके गाइस टाइम तुम लोग देख सकते हो यार काफी ज्यादा ले लिया है हल्क ने। मुझे नहीं लगता यार यार आयरन मैन से जीत पाएगा, क्योंकि आगे तो भाई अभी लूप कंप्लीट करना बाकी है।
अरे यार आगे लूप भी है।
वही तो भाई।
अरे यार थोड़ा मुश्किल लग रहा है मेरे को। <laughs> अगर मैं नहीं जीता तो यार आयरन मैन का बच्चा बन जाएगा लॉस सैंटोस का पावरफुल एवेंजर।
हाँ गाइस तुम लोगों को तो पता ही होगा यार इस रेस की शर्त, अगर यार हल्क हार जाता है तो आयरन मैन को बनाना होगा लॉस सैंटोस का पावरफुल एवेंजर। देखते हैं गाइस क्या होता है। फिलहाल तो हल्क अभी भी पूरी कोशिश कर रहा है, बट यार मुझे नहीं लगता।
अरे भाई मैं मैं तो पहले ही कह रहा था यार ये हल्क मोटा कद्दू नहीं जीत पाएगा।
तब भाई साहब वो तो मैं भी कह रहा था यार। हाँ मैंने भी कहा ही था, लेकिन फिर भी देखते हैं गाइस क्या पता जीत जाए। ओके आगे इसको साइड से निकलना होगा भाई, तू कर सकता है हल्क।
अरे यार आगे कुछ भी नहीं है। अच्छा साइड से निकलना पड़ेगा, लेकिन मैं अपना मोटा शरीर लेके कैसे निकलूं साइड से?
कोशिश कर भाई, आयरन मैन तो निकल गया था।
अरे आयरन मैन ठहरा सूखा सा, मैं मोटा सा हूँ यार। ओ ओ ओ चलो चलो चलो। आ आ गया फाइनली, इधर आ गया। अब ये क्या है?
ये है भाई लूप, तुझे इसको ही कंप्लीट करना है।
अरे यार ये तो थोड़ा मुश्किल लग रहा है।
थोड़ा नहीं भाई, बहुत मुश्किल हो रहा है। पहले तो सबसे पहले तुझे इसके ऊपर जाना है।
अरे इसके ऊपर जाना ही एक मुश्किल बात है। चलो आ गया।
भाई साहब यार ये करने में आयरन मैन की हालत खराब हो गई थी, बट तूने ये इजीली कर लिया यार।
मुझे पता है यार, मैं तो हर बार आराम से कर लेता हूँ।
ओके गाइस फाइनली बारी है लूप की। देखते हैं गाइस इस हल्क कंप्लीट कर पाता है कि नहीं इस लूप को। फिलहाल तो हल्क ने गाइस बूस्ट देना शुरू कर दिया और यहाँ पर गाइस लूप पर फुल स्पीड में जा रही है भाई। ओ my God, loop नहीं कंप्लीट कर पाया हल्क और रैंप पर ही आके गिर गया।
अरे यार मेरी किस्मत, आयरन मैन ने क्या एक बार में ही लूप कंप्लीट कर लिया था।
हाँ आयरन मैन ने एक बार नहीं, एक बार तो शायद उधर की साइड पलट गया था, लेकिन भाई दूसरी बार में उसने पूरा लूप कंप्लीट कर दिया था, वो भी काफी बढ़िया तरीके से।
टेंशन मत लो यार, अभी मैं इस लूप को कंप्लीट करता हूँ।
अरे भाई तो क्या ही लूप को कंप्लीट करेगा तू, इसके ऊपर तो जा पा नहीं रहा है भाई।
अरे फैमे यार मेरे को नहीं लगता अब ये जीत पाएगा।
हाँ गाइस तुम लोग देख सकते हो यार टाइम काफी ज्यादा हो चुका है और हमने कहा था यार दो मिनट चालीस सेकंड के अंदर अंदर इसे पार करना है अगर ये लॉस सैंटोस का मोस्ट पावरफुल एवेंजर बनना चाहता है तो। बट गाइस अफसोस ये बहुत टाइम ले रहा है।
अरे यार इस बार तो लूप कंप्लीट कर ही दूंगा मैं।
ओके गाइस देखते हैं यार हल्क दोबारा से निकल चुका है लूप कंप्लीट करने की ओर, और, और क्या ये लूप को कंप्लीट कर पाता है? चलो लूप कंप्लीट ना सही, इस तरीके से जंप तो ली इसने।
अरे इतना मान सकते हो यार।
हाँ चल इतना मान लेंगे, खुश हो जा तू भी।
चलो यार कम से कम तुम लोगों ने इतना तो माना।
हाँ चल चल भाई, तेरे ऊपर थोड़ी तरस कर दी हम लोगों ने।
चलो यार कम से कम रेस को तो कंप्लीट करूं, भले ही ना जीत सकूं तो।
ओके गाइस यहाँ पर हल्क जा रहा है। ओ भाई तूने पी रखी है क्या?
अरे नहीं यार एकदम बढ़िया तरीके से तोड़ तो दिया ये सब। फाइनली फाइनली फिनिश लाइन, और ये फिनिश लाइन क्रॉस्ड। हाँ, हालत खराब हो गई।
सो गाइस क्लियरली तुम लोग देख सकते हो यार हल्क ने बहुत ज्यादा टाइम लिया है और जिसकी वजह से गाइस हल्क को हम लोग आज हारा हुआ घोषित करते हैं।
अरे नहीं यार नहीं, मुझे लग रहा है यार मेरी किस्मत ही खराब थी।
हाँ, तुम्हारी किस्मत तो खराब थी ही, लेकिन अब और भी ज्यादा खराब हो जाएगी। ये लो।
अरे यार ये क्या हो रहा है मुझे?
अबे हल्क भाई तू है तो सही ना।
अरे यार क्या हो रहा है ये?
ओ भाई हल्क, ओ कहाँ गया ये?
अरे फैमे यार ये तो गायब हो गया, साथ में बाइक भी गायब हो गई।
हाँ गाइस बाइक वाइक लेके कहाँ गया ये अचानक से?
अरे यार पता नहीं।
ओ, क्या हुआ वहां पर? स्क्विड गेम की डॉल आई थी ना बे।
अरे हाँ यार।
पर भाई ये हल्क कहाँ चला गया? अरे यार छोड़ो ना, हल्क को लगता है हार कर यार मुझसे रोते रोते घर चला गया होगा। अबे नहीं भाई साहब वहां पर स्क्विड गेम वाली डॉल आई थी और उसी ने कुछ तो किया है। क्या बात कर रहे हो यार, कहीं वो डॉल उसे किडनैप करके तो नहीं ले गई?
अरे लेकिन यार उससे किडनैप करके क्या फायदा होगा उस डॉल को?
पता नहीं गाइस यार ये स्क्विड गेम वाले तो हमारे हाथ धो के ही पीछे पड़ गए हैं भाई साहब। यार कभी मेरे को किडनैप कर लेते हैं भाई, फिर शिनचैन और चॉप बचाते हैं मुझे, फिर यार भाई साहब अब देखो यार हल्क को किडनैप कर लिया।
मुझे तो यार लग रहा है ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक डॉल है। मैं भाई अब शिनचैन और चॉप ने भाई सारे के सारे स्क्विड गेम को गार्ड्स को मार दिया था, लेकिन ये डॉल एंड टाइम पे गायब हो गई।
अरे यार मैंने उसे भी गोली मार दी थी।
देख भाई इसने उसे भी गोली मार दी थी, लेकिन भाई वो गायब हो गई
और बच गई।
ओ भाई साहब क्या हो गया यार, अबे तेरे पीछे स्क्विड गेम वाली डॉल खड़ी है। अरे क्या बात करो यार। ओ भाई साहब,
अरे फैमे यार ये तो गायब ही हो गया।
भाई ये कैसे हुआ यार, मेरे को तो डर लग रहा है।
अरे फैमे यार कहीं वापस से वो हमें ना गायब कर ले।
पता नहीं गाइस यार ये तो उसको दोनों एवेंजर्स को लेके चली गई यार।
अरे लेकिन कहाँ यार?
पता नहीं भाई साहब यार मेरे को तो डर लग रहा है।
अरे फैमे यार छुपा छुपा कहीं वो दोबारा ना आ जाए।
लगता है गाइस भागना पड़ेगा यार यहाँ से।
अरे यार मेरे को तो डर लग रहा है।
अबे यार डर तो मेरे को भी लग रहा है, लेकिन मैं भागू तो भागू कहाँ?
अरे फैमे यार क्या करें?
मैं तो कह रहा हूँ भाई अपने घर चलते हैं।
अरे लेकिन वहाँ वो वाला घर भी तो हमारे स्क्विड गेम वालों ने देख रखा है।
अरे यार फिर क्या करें? अबे तुम लोग एक काम करो भाई फटाफट से नीचे आ जाओ, हम लोग कुछ और सोचते हैं।
अरे ठीक है यार रुक जाओ आते हैं।
अबे पैराशूट खुल जा, टूट गई सारी हड्डियां।
ये पैराशूट भी गाइस एंड टाइम पे नहीं खुलता है। फिलहाल तो एक सामने एक गाड़ी रुकी हुई है, एक काम करता हूँ वो वाली गाड़ी छीनता हूँ और फिर गाइस हम लोग किसी सीक्रेट जगह पे छुपने भागेंगे यार। अबे अंकल जी निकल यहाँ से। ओ भाई शिनचैन चॉप भाई नीचे आओ फटाफट से।
अरे रुको रुको यार बस आ रहे हैं।
भाई साहब कल चलो। ओके गाइस कहीं भागना पड़ेगा यार फटाफट से। स्क्विड गेम की डॉल तो भाई हमारे पीछे हाथ धोकर पड़ चुकी है। पिछली बार गाइस इन लोगों ने मेरे को किडनैप किया था और तीन दिनों तक खाना नहीं दिया था यार, मैं खाने के लिए तरस रहा था।
अरे लेकिन फिर भी तुम्हें खाना नहीं दिया।
वो तो गाइस ये शिनचैन था कि इसने मुझे बचा लिया। और गाइस यार अभी मैं बिल्कुल सही सलामत हूँ, लेकिन यार ये हल्क और यार ये आयरन मैन दोनों के दोनों को स्क्विड गेम वाली डॉल ले गई।
अरे यार उस दिन वो भाग गई, वरना तो उसे बिल्कुल नहीं छोड़ते हम लोग।
अबे भाई तू गिर गया चौप। भाई साहब कल तू ऐसे गाड़ी चला रहा है यार। मैं उस दिन नहीं मार पाया था, कोई नहीं भाई आज उसको मार देंगे, एक बार हाथ तो आ जाए।
अरे लेकिन यार उसको मारेंगे कैसे, वो तो गायब हो जाती है।
अबे कुछ सोचेंगे भाई। वैसे ये हल्क और आयरन मैन को लेकर कहाँ गई?
अरे पता नहीं यार।
अब भाई साहब कल मेरे को तो लग रहा है वापस से वो उसी लोकेशन पर लेकर गई है जहां पर उसका रैंप गायब हुआ था। अबे हाँ यार सही कह रहा हो सकता है गाइस उसने वापस से वहां पर रैंप बनाया हो और वापस से उसने वहां पर उन लोगों को रखा हो, हो सकता है यार बिल्कुल।
अरे तो एक बार चल कर देख लेते हैं यार।
चलो गाइस फटाफट से चलते हैं मिलिट्री बेस के सामने वाली जगह पर, शायद वहां पर हम लोगों को वो मिल जाए। ओके गाइस तुम लोग देख सकते हो यार फटाफट से गाड़ी को भगाते भगाते हम लोग पहुंचने वाले हैं मिलिट्री बेस के सामने। और जो पिछली बार रैम था यार जब इन लोगों ने मुझे पकड़ा था और जब शिनचैन और चॉप मुझे बचाने के लिए आए थे तब गाइस इधर ही आए थे और इधर ही वो वाला रैम था। देखते हैं गाइस कहीं आज इन लोगों ने दोबारा से वो रैम तो नहीं लगा दिया और हल्क और आयरन मैन को कहीं उधर ही तो लेके नहीं गए।
अरे फैमे यार अगर वहां नहीं हुए तो
फिर तो यार ढूंढने में बहुत ज्यादा दिक्कत होगी, लेस्टर की मदद लेनी पड़ेगी या फिर यार ये स्क्विड गेम वाले हमें खुद सामने से आकर बताए कि यहाँ पर तुम्हारे आयरन मैन और हल्क है, अगर बचाना चाहते हो तो ये करो वो करो।
अरे हाँ यार ये भी हो सकता है।
फिलहाल तो गाइज आ तो चुके हम लोग उस लोकेशन पर, लेकिन भाई यहाँ पर मेरे को रैंप तो नहीं दिख रहा है
और ना ही वो स्क्विड गेम वाले दिख रहे हैं।
हाँ गाइज इधर ही कहीं तो वो रैंप लगा रखा था उन लोगों ने पिछली बार, बट आज यहाँ पर कोई भी रैंप नहीं है। इसका मतलब गाइज ये है कि वो लोग आयरन मैन और हल्क को कहीं और ही लेकर गए हैं और पता नहीं गाइज वो लोग उन लोगों को कैसी हालत में रखने वाले हैं, क्या करने वाले हैं उनका और कैसे वो लोग छोड़ेंगे। गाइज कुछ भी समझ नहीं आ रहा है।
अरे अब क्या करें यार।
फिलहाल तो गाइज यार अब ये सब पता चलेगा यार नेक्स्ट वाले एपिसोड में। फिलहाल तो गाइज तुम लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइज अभी के अभी जाकर वीडियो को लाइक करो।
अरे हाँ गाइस फटाफट से जाकर यार वीडियो को लाइक करो।
और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करो गाइस, ताकि यार तुम लोग नेक्स्ट एपिसोड जल्द से जल्द देख पाओ और तुम लोगों को पता चले यार आखिर में ये हल्क और आयरन मैन को हम लोग बचाएंगे कैसे और ये स्क्विड गेम वाले आखिर में ले कहाँ गए। भाई साहब कुछ भी सुराग नहीं छोड़ा इन लोगों ने।
अरे वही तो यार, कैसे बचाए उन्हें।